आप देख रहे हैं खबर आपकी राजस्थान न्यूज चैनल।
झालावाड़ जिले के डग थाना क्षेत्र के गांव टोंकड़ा में सरकारी भूमि पर पशुओं द्वारा फसल को नष्ट करने के मामले टोंकड़ा व डोबड़ा के ग्रामीणों में लाठी भाटा जंग, पुलिस उपाधीक्षक ने तीन थानों की पुलिस ने संभाला मोर्चा। उपखंड अधिकारी सहित पूरा प्रशासन भी पहुंचा मौके पर, करीब एक दर्जन ग्रामीण हुए घायल, दोनों गांव के ग्रामीणों ने डग थाने में कराई रिपोर्ट। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि आज बुधवार सुबह डोबड़ा गांव के ग्रामीण अपने पशु लेकर टोंकड़ा के ग्रामीणों द्वारा कब्जा कर बोई फसल को नष्ट करने पहुंच गए, जिसकी पैमाइश कल बुधवार को राजस्व विभाग द्वारा की गई थी, जिसके चलते टोंकड़ा के ग्रामीणों ने विरोध किया तो दोनों गांव के ग्रामीणों में लाठी भाटा जंग शुरू हो गई। समाजसेवी गिरधारीलाल शर्मा ने बताया कि डोबड़ा के गजानंद शर्मा, प्रधान सिंह, नरेंद्र सिंह, लखन लोहार घायल हो गए। वहीं टोंकड़ा के ग्रामीण रमेशलाल, रामप्रसाद, सौरम बाई, गोवर्धन लाल, शंकरलाल व मानालाल भी घायल हो गए। सूचना पर डिप्टी बृजमोहन मीना जाब्ते के साथ पहुंचे और दोनों गांव के ग्रामीणों के साथ समझाइश की और खुद ने भैंसों व अन्य पशुओं को हटाया और डग उन्हें नागेश्वर व गंगाधार थाने के जाब्ते व राजस्व विभाग को घटनास्थल पर ही बुलाया। डग थाना अधिकारी बन्नालाल चौधरी, गंगाधार थाना अधिकारी संजय प्रसाद व उन्हेल थाना अधिकारी भंवर सिंह भी मय जाब्ते के घटनास्थल पर पहुंचे और डग तहसीलदार सत्यनारायण मीना, डग हल्का पटवारी पुनिया, उपखंड अधिकारी सुरेश कुमार सहित अन्य प्रशासनिक अधिकारी भी मौके पर पहुंचे। वहीं मौके पर डिप्टी बृजमोहन मीना ने पटवारी पुनिया को कड़ी फटकार लगाई और राजस्व विभाग को सस्पेंड करने के लिए कहा कि नियम अनुसार जब फसल खड़ी थी तो पैमाइश करने की अभी जरूरत नहीं थी। वहीं डोबड़ा गांव के ग्रामीणों ने बताया कि सरकारी भूमि पर अतिक्रमण करने से हमारे गांव के पशुओं को चराने में दिक्कत आती है, जिसके लिए हमने प्रशासन को कई बार ज्ञापन दिया है। आप देखिए वीडियो और अनुमान लगाइए कि किस प्रकार एक मामूली गलती से क्षेत्र की लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बिगड़ सकती थी यदि समय रहते पुलिस स्थिति को नियंत्रित नहीं करती। आप देखिए वीडियो में कि किस प्रकार दोनों गांवों के लोग आक्रोशित है। पुलिस उनको रोकने की मशक्कत कर रही है। लाठी भाटा जंग भी हुई, करीब एक दर्जन लोग भी घायल हुए, जिसमें एक महिला भी शामिल है और एक घायल नरेंद्र सिंह को भवानी मंडी रेफर किया गया और इस घटना में एक गाय भी घायल हो गई। वहीं टोंकड़ा के ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि यह सब प्रशासन की मिलीभगत से हुआ है, हमारे लाखों रुपए की फसल का नुकसान हुआ है, जिसका मुआवजा प्रशासन को देना चाहिए। दोनों गांव के ग्रामीणों ने डग थाने में रिपोर्ट दर्ज करा दी है। वहीं डग पुलिस द्वारा मौके की वीडियोग्राफी भी की गई थी, जिसके आधार पर लोगों को आइडेंटिफाई कर नियम अनुसार कार्यवाही की जाएगी। वहीं पटवारी पुनिया ने बताया कि मैंने तहसीलदार के आदेश पर पैमाइश, सीमांकन आदि कार्य किया था और टोंकड़ा के ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि इस मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। वहीं डिप्टी बृजमोहन मीना ने भी राजस्व विभाग को कड़ी फटकार लगाई और गंगाधार उपखंड अधिकारी सुरेश कुमार ने संबंधित हल्का पटवारी से आवश्यक स्थिति जानी और इक्यानवे की कार्यवाही के निर्देश प्रदान किए। मौके पर सोयाबीन और उड़द की फसल काफी मात्रा में नष्ट हुई। खबर आपकी राजस्थान से आबिद हुसैन आनू की रिपोर्ट।